स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल पे। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो ये England women versus Pakistan women की टीम के बीच में जो ये तीसरा और आखिरी ओडीआई का मैच खेला जाएगा। इस मैच के बारे में इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे, तो आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखना ताकि आपको सब कुछ अच्छे समझ में आ जाए और आप लोग अपनी खुद से बेहतरीन टीम बना पाओ। तो सबसे पहले दोस्तों मैं डेट एंड टाइम की बात करें तो ये मैच 29 मई शाम साढ़े पांच बजे से काउंटी ग्राउंड चैम्सफोर्ड में खेला जाएगा। मैच फॉर्मेट की बात करें ओडीआई का ये फॉर्मेट रहने वाला है। अगर दोस्तों अभी तक आप लोग मेरे टेलीग्राम से नहीं जुड़े तो आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि टॉस के बाद की सारी अपडेट आपको मेरे टेलीग्राम पर ही मिलेगी और जो इस मैच की फाइनल टीम होगी वो भी टेलीग्राम पर ही देने वाला हूँ। तो इस वजह से आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग जुड़ जाइए। लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं पिच रिपोर्ट से। तो दोस्तों इस पिच की बात करें तो ओवरऑल ये बैटिंग के लिए काफी अच्छा विकेट रहता है। एवरेज स्कोर यहाँ पे जो वोमेन्स के ओडीआई मैचेस खेले गए हैं उसका जो फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर रहा है वो एक सौ सतासी का रहा है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो विकेट मिलते हैं वो पेस और स्पिन दोनों को मिलते हैं, तो उसी के हिसाब से आप लोग अपनी टीम क्रिएट करना। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग इस वेन्यू के बारे में थोड़ा सा और जाने तो टोटल वोमेन्स ओडीआई इंटरनेशनल के यहाँ पे अभी तक छह मैचेस खेले गए हैं, जिसमें से चार बार पहले बैटिंग करने वाली टीम जीती है, दो बार यहाँ पे बाद में बैटिंग करने वाली टीम जीती है। अब यहाँ पर दोस्तों हम लोग स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो जो यहाँ पे टोटल छह मैचेस खेले गए हैं उसमें से तीन बार 200 के बिलो स्कोर रहा है, तीन बार यहाँ पे 250 से 299 के बीच में बनाए, तो इस तरह से यहाँ पे स्कोरिंग हुई है। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग पेस वर्सेस स्पिन के बारे में जाने तो इस वेन्यू पे जो लास्ट तीन वोमेन्स के मैच यहाँ पे जो खेले गए हैं अगर आप लोग उनमें देखोगे तो यहाँ पे 20 विकेट पेसर्स को मिले, वहीं 24 विकेट स्पिनर ने निकाले हैं। तो आप लोग यहाँ पे साफ साफ देख सकते हो यहाँ पे पेस और स्पिन दोनों अच्छा कर रहे हैं, तो आप लोग दोनों को अपनी टीम में लेके चल सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग वेदर की बात करें तो वेदर यहाँ पे क्लाउडी रहने वाला है, पर दोस्तों बारिश के यहाँ पे जीरो परसेंट चांस है, तो यहाँ पे बारिश नहीं होने वाली। उम्मीद करते हैं यहाँ पे हमको पूरा मैच देखने को मिलने वाला है। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग पहले बात कर लेते हैं इंग्लैंड वुमेन की टीम के बारे में। तो दोस्तों इंग्लैंड वुमेन की टीम की बात करें तो इंग्लैंड वुमेन की टीम ने इस सीरीज में टोटल अभी तक दो मैचेस खेले हैं, जिसमें से एक जीता और एक मैच यहाँ पे नो रिजल्ट रहा है। अब हम लोग यहाँ पे इंग्लैंड वुमेन की टीम की प्लेइंग इलेवन और प्लेयर स्टार्स के बारे में जानेंगे, तो आप लोग वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना ताकि आपको यहाँ पे हर एक प्लेयर के बारे में अच्छे समझ में आ जाए। तो सबसे पहले बात करें टमी बेमाउंट की, काफी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, राइटी बैटिंग करती है, मस्ट पिक आपकी रहने वाली है, अपनी टीम में ले, लेके इनको जरूर चलना है। इस सीरीज में एक मैच खेला जिसमें तैंतीस बनाए हैं, उससे पहले का फॉर्म आप लोग यहाँ पे इनका देख सकते हो। मिया बूशियन है, ये भी दोस्तों इंपॉर्टेंट प्लेयर है, अच्छा खासा रिकॉर्ड रखती है। इस सीरीज में देखोगे तो यहाँ पे सत्रह बनाए हैं, उससे पहले का फॉर्म देखोगे तो फॉर्म भी इनका उतना अच्छा नहीं रहा है, मिला जुला रहा है, पर फिर भी हम लोग इनको भी अपनी टीम में लेके चल सकते हैं और ये काफी अच्छी ट्रम्प पिक भी आपकी बन सकती है क्योंकि लोग इनको लेके नहीं आएंगे पर हम लोग लेके जा सकते हैं। हैदर नाइट है, अपने टीम की कैप्टन है, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, राइटी बैटिंग करती है, पार्ट टाइम ऑफ ब्रेक ये बॉलिंग भी करा लेती है। रिकॉर्ड देखोगे काफी अच्छा है, एक सौ सैंतीस मैच में अड़तीस सौ पैंतालीस रन है, सैंतीस का एवरेज है, छप्पन विकेट है। लास्ट मैच के लिए उनतीस बनाए, उससे पहले का फॉर्म यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। नेट साइबर ब्रोंट है, राइट ही बैटिंग करती हैं, राइट एंड मीडियम बॉलिंग डालती हैं, ये भी आपकी काफी इंपॉर्टेंट रहेंगी। हालांकि बॉलिंग रिसेंट में अभी इस सीरीज में नहीं करा रही, लास्ट जो मैच ओडीआई का खेला उसमें भी नहीं कराई, उससे पहले जो टी ट्वेंटी मैचेस खेल के आ रही वहां पर भी इन्होंने अभी बॉलिंग नहीं कराई है। तो बॉलिंग कराएंगे या नहीं कराएंगे ये कहना थोड़ा सा मुश्किल है, बाकी प्लेयर इंपॉर्टेंट है, अपनी टीम में लेके इनको जरूर चलना है। डैनियल व्याट है, राइट ही बैटिंग करती हैं, ऑफ ब्रेक ये बॉलिंग कराती हैं। अगर आप ओवरऑल रिकॉर्ड देखोगे तो इनका भी अच्छा है, टी ट्वेंटी में ये ओपनिंग करती हैं और ओडीआई में ये मिडल ऑर्डर में खेलती है, तो इनको आप लोग जीएल में लेके जा सकते हो, या फिर अगर यहाँ पे इंग्लैंड वुमेन की टीम पहले बैटिंग करे तब तब आप लोग इनको स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो। एलिस कैप्सी है, ये भी अच्छी प्लेयर है, हालांकि ओडीआई में अभी तक उतना अच्छा नहीं कर पाई है, पर यहाँ पे जो फर्स्ट मैच खेला उसमें इनकी काफी अच्छी चवालीस रन की पारी रही, तो आप लोग लेना चाहो इनको भी लेके जा सकते हो, कोई खराब ऑप्शन नहीं है और पार्ट टाइम ये भी बॉलिंग करा लेते हैं। एमी जॉन्स है, विकेट कीपर बल्लेबाज है, फर्स्ट बैटिंग में ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे जब इंग्लैंड की टीम पहले बैटिंग करे। वैसे दोनों इनिंग में लेके जा सकते हो क्योंकि इस मैच में यहाँ पे इंग्लैंड की टीम ही फेवरेट रहने वाली है, तो ये आपको विकेट के पीछे इससे भी अच्छे खासे ये पॉइंट देके जा सकती है, यानी कि विकेट कीपिंग से, तो इस वजह से ये आपकी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। चार्लोट डीन है, राइट ही बैटिंग करती हैं, ऑफ ब्रेक बॉलिंग कराती हैं, ये भी दोस्तों आपकी काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे और ओडीआई में रिकॉर्ड भी ये काफी अच्छा रखती है। 28 मैच दो सौ छिहत्तर रन, 20 का एवरेज प्लस 28 मैच में बावन विकेट, तो काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे। इस सीरीज में अभी एक मैच खेला है जिसमें 20 रन की पारी रही है, दो विकेट निकाले हैं, 10 ओवर की बॉलिंग कराई है। उससे पहले का फॉर्म आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। सोफी एक्लेस्टोन है, मस्ट पिक रहेंगी, अपने टीम की मेन गेंदबाज और बैटिंग भी थोड़ी बहुत कर लेती है। कैट क्रॉस भी आपकी यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, अच्छा खासा रिकॉर्ड रखती है। इस सीरीज में एक मैच खेला है जिसमें दो विकेट ये लेके आ रही है। लॉरेन फिलर है, लास्ट मैच में ये भी प्लेइंग इलेवन में ऐड थी पर लास्ट मैच नहीं हो पाया बारिश की वजह से, तो ये भी आपको खेलती हुई दिख जाएंगी। बाकी रिसेंट परफॉर्मेंस आप इनकी देख सकते हो, ओडीआई में रिकॉर्ड देखोगे चार मैच में आठ विकेट अभी तक निकाल चुकी हैं। अच्छी फास्ट बॉलर है, इनको भी हम लोग यहाँ पे फर्स्ट बॉलिंग में लेके जा सकते हैं, काफी अच्छी ये भी ट्रम्प यहाँ पे बन सकती है। बाकी दोस्तों यहाँ पे जो बेंच पर बैठने वाले हैं उनके भी आप लोग यहाँ पे स्टार्ट्स देख के चल सकते हो, आपको यहाँ पे हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं पाकिस्तान वुमेन की टीम के बारे में।
तो दोस्तों पाकिस्तान वुमेन की टीम की बात करें तो पाकिस्तान वुमेन की टीम ने यहाँ पे दो मैचेस खेले हैं, जिसमें से एक मैच इनका यहाँ पे एक मैच आ रही है और एक मैच नो रिजल्ट रहा है। अब हम लोग यहाँ पे पाकिस्तान वुमेन की टीम की प्लेइंग इलेवन और प्लेयर स्टार्स के बारे में जानते हैं, तो आप लोग वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना ताकि आपको यहाँ पे हर एक प्लेयर के बारे में अच्छे समझ में आ जाए। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करें सद्दाफ शम्स की। आप लोग एक जीएल में ट्राई कर सकते हो, थोड़ी सी एवरेज ऑप्शन है। इस सीरीज में एक मैच खेला जिसमें 28 बनाए, उससे पहले का फॉर्म आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। सिद्रा अमीन दोस्तों अच्छी खिलाड़ी है, पर इनका भी इस सीरीज में कुछ खास परफॉर्मेंस रहा नहीं है। अभी रिसेंट में टी ट्वेंटी खेले उसमें भी कुछ खास नहीं किया और यहाँ पर भी जो लास्ट मैच खेला उसमें दो बनाए। तो अगर आप लोग रिस्क लेना चाहो इनको स्मॉल लीग जीएल दोनों में ट्राई कर सकते हो, क्योंकि रिकॉर्ड ये ठीक ठाक रखती है। मुनीबा अली है, विकेट कीपर बल्लेबाज है, पर दोस्तों विकेट कीपिंग ये नहीं कर रही है। नीचे यहाँ पे इनके तरफ से यहाँ पे इनके तरफ से आप देखोगे नाजिया अलवी ये विकेट कीपिंग कर रहे हैं, तो ये आपको प्योर बल्लेबाज के तौर पे यहाँ पे खेलती हुई दिखेंगी। तो इनका रिकॉर्ड आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, तेईस का एवरेज रखती है, लास्ट में चौंतीस बनाए, उससे पहले का फॉर्म आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। आयशा जाफर भी स्मॉल लीग के लिए उतनी अच्छी ऑप्शन है नहीं, एक जीएल में ट्राई कर सकते हो। निदा डार आपकी काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि 10 ओवर देती है, प्लस बैटिंग भी ये ठीक ठाक कर लेती है। आलिया रियाज भी दोस्तों यहाँ पे इंपॉर्टेंट बन सकती हैं। रिकॉर्ड देखोगे पैंसठ मैच में बारह सौ सड़सठ रन है, चौबीस का एवरेज है, दस विकेट है। लास्ट मैच खेली जिसमें इन्होंने इक्कीस रन बनाए, दो विकेट निकाले, छह ओवर की बॉलिंग भी कराई। अब ये बॉलिंग कराएंगे या नहीं कराएंगे ये कहना थोड़ा सा मुश्किल रहता है क्योंकि बॉलिंग ये पार्ट टाइम ही कराती है, पर रिकॉर्ड अगर आप देखोगे अच्छा खासा ये रखती है। फतिमा सनाए अपने टीम की ये भी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, पर इनका रिसेंट फॉर्म काफी खराब रहा है। अभी आप रिसेंट यहाँ पे देख सकते हो तो इनका रिसेंट उतना अच्छा नहीं रहा है, और जो इस सीरीज से पहले जो इनकी वेस्ट इंडीज के टीम के साथ भी सीरीज हुई थी उसमें भी उतने अच्छे टच में नहीं थी, तो रिसेंट अच्छा नहीं है, प्लेयर इंपॉर्टेंट आप लोग लेके इनके इनको जा सकते हो। नाजिया अलवी एवरेज ऑप्शन है, इनको यहाँ पे नहीं लेना है। उम्मे हानी है, ग्यारह मैचेस में बारह विकेट है, इस सीरीज में एक मैच खेला है, काफी अच्छी बॉलिंग कराई है, दो विकेट निकाले हैं। फर्स्ट बॉलिंग में चाहो तो आप लोग लेके इनको जा सकते हो जब पाकिस्तान वुमेन की टीम पहले बॉलिंग करे। डायना बेग है अपने टीम की, ये भी मैन बॉलर है, पर आप लोग इनको जीएल में ही ट्राई करना क्योंकि इनका भी रिसेंट उस तरह से मतलब उतना अच्छा रहा नहीं है। नशरा संधू है, ये भी दोस्तों अच्छी स्पिनर है, इनको आप लोग चाहो स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो। चौसठ मैच में छियासी विकेट है, लास्ट मैच के लिए जिसमें छह रन बनाए, दो विकेट निकाले, दस ओवर की पूरी बॉलिंग कराई और ये दस ओवर कराते हैं, अपने टीम की इंपॉर्टेंट बॉलर हैं। बाकी दोस्तों यहाँ पे जो बेंच पर बैठने वाली है उन सबके स्टार्ट्स आप लोग यहाँ पे इसी तरह देख के चल सकते हो। आपको यहाँ पे हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देखने को मिल जाएगा। बाकी इनमें से कोई भी खेलता है उसका स्टार्ट्स आपको टॉस के बाद टेलीग्राम पर मिल ही जाता है। अगर आप लोग फिर भी देखना चाहो आप लोग यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग दोनों टीम्स के हेड टू हेड मैचेस की बात करें तो दोनों टीम्स ने हेड टू हेड में टोटल यहाँ पे चौदह मैचेस खेले हैं, जिसमें से बारह इंग्लैंड वुमेन ने जीते और दो मैच नो रिजल्ट रहे, यानी कि हेड टू हेड में अभी तक पाकिस्तान वुमेन की टीम ने इंग्लैंड वुमेन की टीम से कोई भी ओडीआई का मैच नहीं जीता है। तो आप ये चीज यहाँ पे देख सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग जानते हैं top picks by head to head, यानी कि कौन कौन से वो प्लेयर हैं जो हेड टू हेड में अच्छा करते हैं, उनके बारे में हम लोग यहाँ पे जानने वाले हैं। तो यहाँ पे आप सबसे पहले देखोगे टमी बेमाउंट, नौ मैचेस में 519 यहाँ पे रन है, चौहत्तर का एवरेज है, काफी अच्छा रिकॉर्ड है। नेट साइवर ब्रुंट है, ग्यारह मैच 430 रन, बहत्तर का एवरेज, आठ विकेट। हैदर नाइट ग्यारह मैच 404 रन, सड़सठ का एवरेज प्लस आठ विकेट इनके भी है। इनके अलावा यहाँ पे आप देखोगे एलिस कैप्सी है, एक मैचेस खेला है, चवालीस रन है, चवालीस रन की सॉरी चवालीस का इनका एवरेज है। मुनीबा अली एक मैच में चौंतीस रन है, चौंतीस का एवरेज है। डैनियल वेट दस मैच में दो सौ उनचास रन, बासठ का एवरेज प्लस एक विकेट। इनके अलावा यहाँ पे चार्लोट डीन है, एक मैच में यहाँ पे बीस रन बनाए हैं, दो विकेट निकाले हैं। कैट क्रॉस के छह मैच में नौ विकेट है, सोफी के यहाँ पे पांच मैच में नौ विकेट हैं। इनके अलावा सारा ग्लेन है, चार मैच में आठ विकेट हेड टू हेड में निकाल चुकी हैं। रमीन समी में इन्होंने यहाँ पे दो मैचेस खेले हैं, तीन विकेट है। लॉरेन बेल का एक मैच में दो विकेट है। तो आप लोग यहाँ पे हर एक प्लेयर का देख के चल सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग इस वेन्यू पर भी देख लेते हैं, इस वेन्यू पे कौन कौन अच्छा करता है। तो इस वेन्यू पे ज्यादा किसी ने खेला नहीं है, आपको यहाँ पे इंग्लैंड के जो कुछ प्लेयर ने यहाँ पे खेला हुआ है उनके आपको यहाँ पे रिकॉर्ड देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे एमी जॉन्स है, एक मैच में अस्सी रन है, अस्सी का एवरेज है। हैदर नाइट का एक मैच में चालीस रन है, चालीस not out की पारी है, एक विकेट है। टमी बेमाउंट ने भी एक मैच खेला है, छियालीस बनाया, छियालीस का एवरेज है। कैट क्रॉस का यहाँ पे एक मैच में दो विकेट है। इनके अलावा सोफी का भी एक मैच में दो विकेट है। तो आप लोग यहाँ पे हर एक प्लेयर का देख के चल सकते हो। अभी एक ही एक मैच खेला है, ज्यादा यहाँ पे नहीं खेलना है। तो दोस्तों अब हम लोग अब हमने यहाँ पे इस मैच के बारे में सब कुछ जान लिया, हर एक प्लेयर के बारे में जान लिया। अब हम लोग अपनी टीम देख लेते हैं जो फिलहाल मैंने इस मैच की आप लोगों के लिए बनाई हुई है। पर फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना, क्योंकि टॉस के बाद जो मेरी फाइनल टीम होगी वो आपको टेलीग्राम पर ही मिलने वाली है। तो जुड़ जाना, लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए अब हम लोग अपनी टीम देख लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों विकेट कीपिंग में मैंने यहाँ पे एमी जॉन्स को लिया और सेफ ऑप्शन यही रहने वाली हैं, तो मैं फिलहाल सेफ गया हूं, मैंने इनको ही लिया है। अब आप लोग रिस्क लेना चाहो तो अगर इंग्लैंड वुमेन की टीम बाद में बैटिंग करे तो फिर आप लोग चाहो तो एमी जॉन्स की जगह मुनीबा अली को भी ट्राई कर सकते हो। मैंने फिलहाल एमी को लिया है, बाकी अली भी उतनी अच्छी ऑप्शन नहीं रहेंगी। बैटिंग में देखोगे मैंने यहाँ पे टी बेमाउंट को लिया है, आलिया रियाज को लिया है, इनके अलावा हैदर नाइट को लिया है। इन तीनों को मैंने यहाँ से पिक किया है। इनके अलावा दोस्तों नीचे मैंने बूशियर को भी लिया, ये भी आपकी इंपॉर्टेंट रहने वाली है क्योंकि ओपनिंग करती हैं, अच्छी बल्लेबाज है, रिसेंट उतना अच्छा रहा नहीं है, मैंने रिस्क लिया, आप लोग चाहो इनकी जगह किसी अदर प्लेयर को भी ट्राई कर सकते हो। इनके अलावा डी व्याट है, अच्छी ऑप्शन है, फर्स्ट बैटिंग आप लोग लेके जा सकते हो, बैटिंग करने थोड़ा सा यहाँ पे नीचे आती है।
एस सम्स आपकी उतनी अच्छी ऑप्शन है नहीं। अमीन दोस्तों अच्छी ऑप्शन है, इनको जीएल में जरूर ट्राई कर लेना। बाकी यहाँ पे इनके अलावा जाफर है, ये भी कोई खास ऑप्शन नहीं है, बाकी नीचे कोई नहीं खेल रहा है। तो फिलहाल दोस्तों मैंने यहाँ पे इन चारों को यहाँ से पिक किया है। ऑलराउंडर सेक्शन में देखोगे यहाँ पे मैंने निदा डार को लिया है, एन साइबर ब्रुंट को लिया और सी डीन को लिया है। मस्ट पिक रहने वाली है, मैं तीनों को लेके चलने वाला हूँ। अब इनके अलावा कैप्सी अच्छी ऑप्शन है, फर्स्ट मैच में अच्छे टच में लगी, आप लोग लेना चाहो बिल्कुल लेके जा सकते हो। फिलहाल मैंने नहीं लिया है, पर आप लोग दोस्तों अगर कैप्सी को ले रहे हो तो फर्स्ट बैटिंग में लेना जब इंग्लैंड वुमेन की टीम पहले बैटिंग करे, क्योंकि बैटिंग करने ये थोड़ा सा नीचे आती है। बाकी दोस्तों फतिमा सनाए अच्छी प्लेयर है, अपनी टीम की इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, रिसेंट उतना अच्छा नहीं है जिस वजह से मैंने फिलहाल नहीं लिया है। अगर आप लोग इनको भी लेना चाहो तो आप लोग यहाँ पे एम ब्यूसियर की जगह पे यहाँ पे लेके जा सकते हो, मैंने फिलहाल नहीं लिया है। मैंने यहाँ पे इन तीनों को पिक किया है। बॉलिंग में देखोगे मैंने यहाँ पे सोफी को लिया है, कैट क्रॉस को लिया और नीचे मैंने फिलर को लिया जिनका सिलेक्शन सात परसेंट के आसपास है। पर दोस्तों विकेट टेकर है, अच्छी बॉलर है, मैंने इनको भी पिक किया और इंग्लैंड वुमेन की टीम फेवरेट भी रहने वाली है, तो इस वजह से मैंने इंग्लैंड वुमेन की टीम के यहाँ पे ज्यादा प्लेयर्स को लेने की अपनी टीम में कोशिश की है। अब इनके अलावा संधू है, फर्स्ट बॉलिंग में लेके जा सकते हो जब पाकिस्तान वुमेन की टीम पहले बॉलिंग करे। उम्मे हनी ने भी यहाँ पे फर्स्ट मैच में काफी अच्छा किया, इनको ट्राई कर सकते हो। बेग आपके जीएल की पिक करेंगी, बाकी नीचे अभी कोई नहीं खेल रहा है। तो फिलहाल दोस्तों जो मेरी यहाँ पे टीम बन रही है वो यहाँ पे कुछ इस प्रकार है। अब यहाँ पे मैंने अपनी कप्तानी सोफी को दिया, वाइस कैप्टन मैंने निदा डार को किया। आपके पास जो अदर ऑप्शन यहाँ पे सीवीसी की रहेंगी वो यहाँ पे शाइवर ब्रुंट रहेंगी। इनके अलावा अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पे टमी बेमाउंट, ये चार बेस्ट ऑप्शन। इनके अलावा दोस्तों डीन, डीन भी अच्छी ऑप्शन आपकी सीवीसी की बन सकती है, ज्यादा लोग इनको नहीं करेंगे पर ये भी काफी अच्छी प्लेयर है। तो ये कुछ ऑप्शन सीवीसी के रहने वाले हैं, आप लोग इनमें से जिसको करना चाहो कर सकते हो। फिलहाल मेरी ये टीम है, अगर इस टीम में कुछ भी चेंज होगा तो आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो उसके लिए आप लोग मेरे टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना। लिंक आपको इस, इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट पॉइंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। पूरा वीडियो वॉच करने के लिए थैंक यू सो मच दोस्तों।